मुख्य मंत्री जैराम ठाकुर द्वारा हिवाचर प्रदेश विधान सभा के मौनसुन सत्र को सफल करार देते हुए बहतरीन बताया गया जहां सभी विश्यों पर सार्थक चर्चा वर निर्धारित लक्षों की पूर्थी में कारियों का बढ़ना शामिल रहा वहीं विपक्ष द्वारा विधान सभा स्वत्र के अंतिम दिन अनुपस्टिती वह विधान सभा अध्यक्ष को हटाने के मामले को दुर्भाग्य पूर्ण वत्तर कहीन करार दिया गया में समस्तों के मौनसुन सत्तर बहुत बेहतरिन रहा है जितने भी प्रशन विपक्ष की ओर से सत्तापक्ष की ओर से मानी सुधस्यों ने इस सदन में पूछे हैं सभी के चो उतर दिये जा सकते थे वो उतर दिये गए हैं सार्थक चर्चा हुई है और बिल्प का पार्ण हुआ है और इसके अत्रिक्त में ये भी मैं कहना चाहूँगा कि हिमाचल पर्देश बिधान सभा में मौनसुन सत्र के रूप में शायद ये सबसे लंबा दस दिन का सत्र गुआ आमतार पर मौनसुन सत्र पांच छे दिन का होता था इससे जादा नहीं होता था कि हम जादा समय के लिए बैठें जादा विश्यों पर हम चर्चा कर सकें और पिछले बजट सत्र में हम सत्र को जहां तक जितना दिन की हम सिटिंग करना चाह रहे थे उसमें व्यावधान कोवीट के कारण पड़ा था और ऐसे में हम जो हमारा 35 ज हम ने आगे बढ़कर के काम किया और मैं समझता हूं कि कि बहुत लोग हित के महत्तवपुन विश्यों पर इस मानी सदने में चर्चा हुई और दुरुभाग्या इस बात का कि अंतिम दिन विधान सबा का ये सत्तर का जो था उस दिन अगर विपक्ष भी साथ में होता तो म विधान सबा के सत्तर के दुरान चाहे वो मीडिया है चाहे हमारे यहां पर विधान सबा सच्वाल्या का सारा स्टाफ है जो भी कौंट्रिबूशन किया होता है तो उनके उस योगदान को ध्यान में रखते हुई उनका अभार वेक्ष करते हैं उनको बढ़ाई देते हैं जिसको मैं क्या सकता हूँ unexpected development जो हुई जिसका जिकर यहां पर आप फिकर रहे हैं कि विधान सबा के अंदर आज विपक्ष की ओर से speaker के खिलाफ एक प्रस्ताव लाया गया मैं समझता हूँ कि वो बहुत दुरुभागय पून है इस परकार की ना परिस्थिती थी इस परकार की ना ही आफशकता थी इस परकार के प्रस्ताव की और ऐसी सूरत में सबसे बड़ी बात तो उनको इस बात को भी सोचना चाहिए देखना चाहिए कि टेक्निकली ये उनका प्रस्ताव maintainable है ही नहीं सदस्यों की संक्चा की इसाब से वो पूर्ती नहीं करता है और उसके साथ साथ में जो विधान सबा के अंदर ऐसे विशेव पर प्रस्ताव देना जिसके लिए एक time bound एक time एक limit है निरधारित है नियम के उनसार वो उसको भी पूरा नहीं करता है तो ऐसी सूरत में अपना परिहास नहीं बनाना चाहिए था उनको मजाक नहीं बनाना चाहिए था यह मैं समझता हूं कि एक अच्छी परंपरा उनने शुरू नहीं की इससे ज़्यादा गंबीर विशेव पर चर्चा होती रही इससे ज़्यादा गंबीर परस्तितिया सदन के अंदर होती रही है ले मैं समझता हूँ कि ये आवशक वे नहीं था और मैं इसकी निंदा करता हूँ.